अलो एब्रिवान, वेलकम इन शिप्रनोमिक्स चैनल स्टुडेंट एसो के स्लेबस में आप लोगों को पढ़ना है टेलर सीरीज लेकिन जो भी स्लेबस रहता है स्टुडेंट उस स्लेबस से जुड़े हुए बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं तो भीना उन टॉपिक को समझे हुए हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं तो डारेक्ट अगर आप टेलर सीरीज पढ़ोगे तो आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट होगा तो इसके पहले आपको अप्टिमाइजेशन क्या है और फर्स्ट डेरिवेटिव क्या है इसके बाद हम टेलर सीरीज पर बहुचेंगे तो तो तोड़ा समय यहां पर आप लगों को इसकी जानकारी दे दूँगी उसके बाद मैं आपको मैं आपको मैं टेलर सीरीज बताऊंगी पर इसके बाद में आपको मैं आपको मैं आपको मैं नग्या कोर्स तार्ट हो चुका है और इसमें अभी मैं आप लोगों को अडवांस स्टाटस्टेक्स करवा रही हूँ तो इस बैच को जोइन करने के लिए आपको शिपरानॉमिक्स आप को डाउन्लोड करना है और उस पर सरा आप ये कोर्स ले सकते हैं सबसे पहले देखो किसी भी वेरियेबल अगर हम कोई फंक्शन की बात करें जैसे y is equal to fx ठीक है यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि जो y वेरियेबल है वो फंक्शन है किसका x वेरियेबल का हमें इसका optimum value निकालना होता है एक्स्ट्रीम वैल्यू हम निकालना चाहते हैं दो चीज़े है एक्स्ट्रीम वैल्यू मतलब क्या होता है या तो minimum या तो maximum और optimization का those are different concepts optimization and extreme value जिसको हम econometrics में extremum कहते हैं optimization या अधिक्तम करन हम किसका करना चाहते है profit का है न मिनिमाइजेशन हम किसका करना चाहते है loss का या लागत का लागत कम हो जाए और हमारी profit जो है वो बड़े ठीक है तो optimum value and extreme value these are two different concepts अब यहाँ पर हम बात कर रहे है extreme value की किसी भी variable की extreme value निकालने के लिए आपको दो चीज़ करने पड़ती है first derivative देखना होता है और second derivative देखना होता है derivative का मतलब है कि आपको उसको differentiate या अफकलित करना है ठीक है मैं दोनों ही भाषाओं में पढ़ाती है student tandem मैंने एक PDF को open भी रखा है you can check from that PDF तो यहाँ पर जैसे मैंने बात की अगर मुझे इसको extreme values की देखनी है तो दे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक extreme value यहाँ पर आ रही है है जो कि minimum है और एक extreme value जो है वो यहाँ पर आ रही है जो कि maximum है कोई भी curve अगर down हो रहा है इसका मतलब यहाँ पर इसका जो value है वो negative है तभी यह down हो रहा है इसका second derivative negative है और यह उपर के और जा रहा है मतलब कि second derivative इ 0 होता है तब यह क्या है यह इसका minimum point है इसी तरीके से इसका maximum point मतलब इसका first derivative यहाँ पर 0 हो रहा है इसका first derivative जो है यहाँ पर 0 हो रहा है इसका first derivative जो है यहाँ पर 0 हो रहा है first derivative 0 होता है minimum या maximum हमें प्राप्त होता है लेकिन अगर second derivative की हम बात करें तो second derivative is greater than 0 तो यह बढ़ेग ठीक है, इस तरीके से हम extreme value को यहाँ पर निकालते हैं और ये जो दो point मैं आपको दिखा रहे हूं ये दो point क्या कहलाते हैं, अब ये कहलाते है narrative extreme है ना, यहाँ पर भी एक extreme है और यहाँ पर भी एक extreme है तो इसको हम क्या कहते है, relative maxima या relative extreme क्योंकि एक maxima है और एक minima है तो इसको हम relative extreme में ले करके चल रहे हैं ठीक है अब देखो इसको हम लिखते किस तरीके से हैं अगर हमें optimization means question for the best ठीक है firm seeks to maximize profit relative extreme मैंने आपको बताया जब हम एक ही साथ यहां पर दो चीज़े देख रहे हैं एक जो यहां पर down जा रहा है और दूसरा यहां पर up जा रहा है तो यह जो दो extreme है extreme मतलब एक एकद 거는 term है minimization है और एक जो है the maximum point है तो ये दोनों extreme है या तो कम है या तो जाता है ठीक है relative मतलब इन दोनों की हम तुलना कर रहे है ये बिल्कुल कम है और ये बिल्कुल जाता है इतना समझ में आया अब relative extreme पर जाने के लिए हम क्या करते है first derivative देखते है first derivative का मतलब क्या होता है student की हम इसको अवकलिद करते है तो first derivative should be equal to 0 अगर first derivative हमारा 0 आता है इसका मतलब हम कहां पर है हम किसी भी graph के minimum point पर है ठीक है first derivative 0 आ रहा है मतलब हम minimum point पर है तो कभी भी आपको minimization के लिए कहा जाता है या फिर उसका extreme निकालना होता है तो first derivative should be equal to 0 जैसे यहाँ पर मैं आपको एक example दो x square plus 5 ठीक है इसको आपको कहा जा रहा है कि इसका आप extreme निकाले तो आप इसको क्या करोगे इसको आप differentiate करोगे तो यह हो जाएगा 2x is equal to 0 मतलब x की value जो है 2 आएगी ठीक है x की value दो होगी तो यह हाँ minimum पर हम पहुचेंगे अब हमें पता करना है कि भई यह जो है यह जो graph है यह उपर के और जा रहा है या नीचे के और आएगा है ना इसका यहाँ पर भी एक extreme हो सकता है इसके बाद यह नीचे आ रहा है यह उपर के और जाएगा तो हम second derivative लेते है f dash f dash अगर 0 से बढ़ा हुआ तो इसका मतलब यह क्या है increasing कोई भी graph जो है उपर के और जा रहा है और अगर जो second derivative है अगर जो second derivative है वो less than 0 है मतलब कोई भी graph जो है वो decreasing है वो घट रहा है है ना अगर यह decreasing है इसका मतलब हम यहां पर maxima पर थे और maxima से हम यहां पर नीचे की ओर जा रहे है तो यहां पर first derivative is equal to 0 और second derivative हमने क्या देखा was less than 0 तो यह graph क्या हो रहा है घट रहा है pretty clear बहुत ही easy concept होता है यह तो हम extreme देखते हैं उसके बाद minima और maxima के बाद हम देखते हैं कि graph नीचे आएगा यह graph उपर जाएगा तो student आप लोगों का जो syllabus है उसमें सिर्फ mathematics नहीं पढ़ना this is mathematics applied in economics right आप लोग जो question करें मैं math कौन पढ़ाएगा तो this is not only math यह math का application है जिसको आपको पढ़ना है economics में तो economics में कोई भी graph आप बनाते हो वो graph उपर की और बढ़ेगा या नीचे की और आएगा इसको कौन बताता है derivative बताता है और derivative को हम कैसे निकालते हैं अवकलन से ठीक है या differentiation differentiation के बहुत सारे formulas होते हैं है ना अगर आप differentiation कर रहे हो तो उसका basic formula क्या होता है axn अगर दिया हुआ है इसको अगर आप differentiate करोगे तो a nx n-1 मैं अब इसा बताती हूँ अगर मालो 4x square है तो आप इसको differentiate करना चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो 8x है ना a की जगा 4 जो है a है n की जगा कितना दिया हुआ है 2 तो a into n मतलब 8 हो गया और x तो इसी तरह से हम first derivative निकालते हैं ठीक है ये क्या था first derivative second derivative निकालना है तो इसी को हम दुबारा से differentiate करते हैं मतलब 8x को आप दुबारा से differentiate करते हो तो सिर्फ constant बढ़ जाएगा तो first derivative पहली बार आप कलिद कीजे second derivative दुबारा आप कलिद कीजे आप देखो यहाँ पर आ जाता है McLaurin and Taylor series McLaurin series McLaurin series में हम क्या जानना चाहते हैं McLaurin series पहले तो आपको एक function दे दिया जाएगा polynomial दे दिया जाएगा और उसमें आपको McLaurin series को समझाने के लिए कहा जाता है तो McLaurin series हम कब जानना चाहते है यह depend करता है कि हमारा maxima और minima पर value क्या है हमारा maxima और minima पर value क्या है अगर मान लो y is equal to हमने fx लिया है ठीक है y is equal to हमने fx लिया है और McLaurin series क्या है अगर मालो minima पर इसकी second derivative, first derivative इसका 0 है, अगर second derivative भी 0 हुआ, तब उस polynomial को expand करने के लिए हम McLaurin series का इस्तेमाल करते हैं, clear है, McLaurin series कब होगा, जब first derivative was 0 and second derivative was also 0, clear है, तो first derivative और second derivative, तो यहाँ पर Taylor series में, अगर इसी में हम Taylor series ले ले, Taylor series में हम expansion करते हैं, जब x is equal to x0 रहता है, right, Taylor series में बस थोड़ा सांतर होता है, Taylor series, expansion around any point x is equal to x0, right, McLaurin series, जब second derivative is also 0, first derivative is 0, second is also 0, and Taylor series when x is equal to x0, अब देखू, यहाँ पर हम, मैं थोड़ा पीज आगे बढ़ा हूं, student, यहाँ पर हम क्या करते हैं, देखें, मैं इसको थोड़ा solve करके बता रहे हूं, अगर मालेजे कोई भी function है, fx, ठीके, इसको हम इस तरह से polynomial function को लिखते है, a0 plus a1x plus a2 का x square, है न, इसके जितने भी exponential उसको हम बढ़ाते जा रहे हैं, this is what, polynomial function, this is what, polynomial function, ठीके, तो a2x square, और आगे बढ़ाएंगे, तो a3x पर cube, plus, इसको हम ले लेते हैं, a n x square n, तो एक हमने polynomial function लिख लिया, I hope आपको screen लिखाए दे रहा है properly, एक polynomial function हम यहाँ पर ले लेते हैं, अब इसका जब हम derivative निकालते जाते हैं, तो कितने तक हम derivative, जैसे इसका हम first derivative लेते हैं, fx लेते हैं, तो fx में, अब यह तो a0 है, तो यह तो derivative में खतम हो जाएगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, इसका हम differentiation निकाल रही है, आपकलन निकाल रहे हैं, a1x है, तो x पर 1 है, तो x तो पुरा खतम हो जाएगा, यहाँ पर क्या बच जाएगा, a1 बच जाएगा, plus a2x square है, इसका differentiation क्या होगा, a2 तो रहेगा ही, 2 आ जाएगा, और a2, और x, है न, कैसे मैंने क्या मैं समझा रही हूँ, आपका formula क्या था, a xn रहता है, तो a n, x पर n-1, इस तरह से हम differentiate करते हैं न, तो a2x square को मैंने differentiate किया, अब कलिद किया, तो इसी formula पर, जितने भी है, सब को हम क्या करते हैं, differentiate करते हैं, plus, अब यहाँ पर a3 x cube है, तो 3 पहले उतार लो, a3 हो जाएगा, और x पर एक कम कर लो, x square, इसी तरीके से, आगे भी जितने भी हैं, उन सभी को हम कर लेंगे, तो आगे वाले को हम क्या लेख सकते हैं, n, n-1, और x cube है, तो a n, x पर n-2, अगर इसका हम 3rd derivative निकाले, 3rd derivative निकालोगे, तो a1 चला जाएगा, है न, हमारे पास क्या बचेगा, अब यहाँ पर हमारे पास बच रहा है, 2a2 है, है न, 2a2 है, तो यह आगे जितना भी आता जाएगा, हम इस तरह से differentiate करते जाते हैं, बच हमारा जो main polynomial function है, वो हमारा यह है, अब इसको हमें क्या करना होता है, हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे आगे यह बढ़ता चला जाता है, इसमें एक एक variable कम होता जाता है, ठीके, अब अगर मालो हम x is equal to 0 ले देते हैं, जैसे जैसे हम इसका अलग अलग derivative निकालते जा रह a1, कैसे होगा, क्योंकि first derivative हमनों निकाला है, तो यहाँ पर a1 बचेगा, क्योंकि हमने x को 0 से 0 मान लिया है, तो जहाँ जहाँ भी x है, वो सारे 0 हो जाएंगे, तो यहाँ पर cable और cable क्या बचेगा, a1 बचेगा, तो यही मैंने लिखा है, क्योंकि first derivative, अगर हम x की value 0 रखें तो a1 बचेगा, second derivative इस तरीके से क्या बचेगा, 2a2, है न, cable 2a2 बचेगा, क्योंकि x की value हमने 0 कर ली है, और second derivative निकालते हैं, तो cable 2a2 बचता है, x की value 0, ठीक है, plus 6a3, तो second वाले में 2a2 बचेगा, तो 2a2 यहाँ पर बचा, third derivative अगर लेते हैं, और उसमें भी x की value 0 करते है तो बचेगा, 6a3, मतलब जिसमें भी variables है, वो सारे variables, जो चर है, जो variable x है, उसकी value अगर हम 0 कर दें, तो पहला derivative, पहले constant के बराबर, दूसरा derivative, ए क्या है, constant है, इस ती rank है, दूसरा derivative, दूसरे constant के अधार पर, तीसरा derivative, तीसरे constant के अधार पर, है न, तो हम जितना भी derivative निका जालते है, derivative जो है, वो किसके term में आ रहा है, इस थी rank के term में आ रहा है, क्योंकि चर को हमने क्या कर दिया है, variable को हमने क्या कर दिया है, ठीके, अब इसी को McLaurin बताते हैं, कि अगर n factorial हम लेते हैं, तो क्या लिखा जाता है, n, n-1, n-2, इस तरह से बढ़ते हैं, तो अगर प का factorial, 0 divided by 1, 1 का factorial, factorial आये हो, आप लोग जानते होंगे, अगर मैंने 2 का factorial लिखा है, इसका मतलब 2 into 1, अगर मैंने 3 का factorial लिखा है, तो 3 into 2 into 1, पीछे की और घटे जाते हैं, तो अगर constant a1 का factorial लेते हैं, तो f पहला derivative divided by 1, अगर हम constant a2 का factorial निकालना चाहते हैं, तो second derivative divided by 2 का factorial, अगर हम a3 का लेना चाहते हैं, तो 3 derivative divided by 3 का factorial, ठीक है, इसी तरीके से हम बढ़ते जाते हैं, तो polynomial function को जितनी बार आप calculate करोगे, जितनी बार आप उसको आफगलित करोगे, एक एक variable उससे less होता जाएगा, सिर्फ constant को अगर हम लेते हैं, तो constant का अगर हम factorial निकालना चाहते हैं, तो derivative divided by constant का number, ठीक है, अब देखो इसी को हम लिखते हैं, अगर हम a n का निकालना चाहते हैं, तो f n 0 divided by n का factorial, clear है, अब देखो इनी सब को, हम किसमें डालते हैं, हमारा जो polynomial था, हमारा polynomial क्या था, अगर f x है, तो a 0 plus a 1 x plus a 2 x square plus a 3 x n, जितना हम बढ़ाते चाहें, है ना, अब इसी में a 0 की value हम रख देते हैं, a 0 की value क्या थी, यहां से देखो, a 0 की value हमारी यहां पर, अगर a 0 की value होगी, तो हम लिख सकते हैं, a अगर 0 है, तो factorial 0 divided by 0, है ना, a 1 की value factorial 0 divided by 1, तो अब हम यहां पर value डालना शुरू करते हैं, तो a 0 की value होगी, f 0 divided by 0 का factorial, प्लस, दूसरा क्या है, a 1 की value, तो यहां पर a 1 की value डालो, पहला derivative divided by 1 का factorial, इन्टू x, ठीक है, इसी तरीके से, a 2 की value यहां डालो, तो second factorial, second derivative divided by 2 का factorial, इन्टू x, जितने भी इस तरीके से terms आगे बढ़ते जाएंगे, हम उसको बढ़ाते चले जाएंगे, हर जगा constant की जो value आई हमें, जो factorial के value आई constant की, उसको हम डालते जाते हैं, और x से हम गुना करते जाते हैं, तो यह term जो है, आगे आपका बढ़ता जाता है, ठीक है, इसको हम last में लिख सकते है, f n 0 by n का factorial into x पर n, तो यह आपका है Maclaurin, Maclaurin formula, right, तो Maclaurin formula में basically हमने किया क्या, polynomial function जो है, उसको जितनी बार हमने आपकलित किया, एक-एक उसमें से variable निकलता चला गया, क्योंकि किसी को भी आप अगर आपकलित करोगे, एक-एक variable उसमें से less होता जाता है, variables जब less होते जाते हैं, तब हम एक constant के term में मिल जाता है, ठीक है, तो पहला जो derivative है, उसका constant a1 बचा, second derivative का constant 2a2 बचा, अगर हम variable को 0 मान करके आगे बढ़ते हैं, variable को हमने क्या कर दिया, 0 कर दिया, तो पहले derivative में a1 बचा, दूसरे में a2 बचा, तीसरे में a3 बचा, अब इसको factorial के term में लेते हैं, तो a0 का factorial, f0 by 0 का factorial, a1 का a1 इस्तिरांग का factorial, तो f-0 divided by 1 का factorial, इसी तरीके से आगे जितना हम बढ़ते जाते हैं, a2 का, a3 का, a1 का value निकालते हैं, अब इसी values को, जो हमने constant की values निकाली है, इसी को हम किसमें रख रहे हैं, polynomial function में, ठीके, polynomial function में आप रख रहे हो, तो सारे values जो है, change होंगे, अब यहाँ पर a0 की value तो आ गई, a1 की value के साथ हम x को गुना कर रहे हैं, a2 की value के साथ x को यह आपका है Maclaurian series, Taylor series क्या है जब x is equal to x0, तो यह मैं आपको next video में बताऊंगी, I hope आपको यह समझ में आयोगा, and this is not only mathematics student, यह केवल mathematics नहीं है, यह mathematics का application है, आपको किसमें mathematics का application है, economics में, तो यह वही teacher बढ़ा सकते हैं, जिनका math भी अच्छा और economics भी अच्छा है, तो आप आपने बोला मैं एक बना करके बताईए, तो this was mathematical economics, and this is my specialization, right, तो अगले वीडियो में मैं आपको Taylor series भी बता दूँगी, तो यह समझ में आजाए कि क्या पढ़ना है, और किस तरह से पढ़ना है, सांखे की अधिकारी, बहुत बढ़ा post है student, और इसमें mathematics और सांखे की, दोन mathematical economics, don't worry for that, and I hope आपको McLaurian series समझ में आ गई, तो Taylor series भी समझ में आ जाएगी, because देखो, ऊपर ऊपर का syllabus दिया हुआ है, तो ऊपर ऊपर पढ़ने से यह syllabus कवर नहीं होगा, अगर आपको Taylor series पढ़ना है, तो पहले McLaurian series समझो, McLaurian series के पहले optimization समझो, optimization और extreme value में क्या अंतर है, य तो यह course student मैंने अपने app Shipranomics पे start कर दिया है, जिसमें अभी applied statistics चल रहा है, you can join my batch on Shipranomics app, इसकी life classes चल रही है student, एक दिन में दो life class अभी मैंने कर दिया है, सामको 7.30 बजी और दूसरी life class 9.00 पीम, तो यह दो life classes अभी चल रही है, जिसको आप join कर सकते हैं, आज के लिए इत कर दो, यह दो कर दो दूसिया है, आपको कर दो आप में दिए रहां कर दो